राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। सुबह का टाइम हो रहा है और मैं बच्चों के सुबह का नाश्ता और स्कूल के लंच की तैयारी कर रही हूँ। रात में ही मेरे बच्चों ने बोल दिया था कि मम्मी सुबह को या तो आलू के पराठे बना के देना या फिर हमें आलू फ्राई करके देना। मतलब ये दोनों चीज़ें बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं। तो मैंने क्या किया था, रात में ही आलू को उबाल के रख दिया था और मैंने इनको फ्रिज के अंदर रख दिया था, ठीक है ना। मुझसे किसी ने बोला था कि दीदी अगर आप आलू को उबालने के बाद फ्रिज के अंदर रखते हो तो सुबह में जब उसकी स्टफिंग बनाओगे तो वो एकदम से लिसी लिसी बनती है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये आलू की जो क्वालिटी होती है ना उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आलू अच्छी क्वालिटी के हैं ना, आपकी स्टफिंग कहीं भी जाने वाली नहीं है। ये मैंने एक्सपीरियंस करके देख लिया है। आजकल आलू बहुत अच्छे आ रहे हैं, मार्केट में मिल जाते हैं और ये चिप्सोना के आलू हैं। मैं घर में ज़्यादा करके या तो चिप्सोना के आलू मंगाती हूँ या फिर सैंतीस सत्तानवे का आलू मंगाती हूँ। दोनों ही आलू बहुत अच्छे होते हैं खाने में। स्टफिंग बना लो चाहे सब्ज़ी बना लो, कोई भी रेसिपी बना लो, टेस्टी बनती है। तो चलिए बातें बातें बंद करते हैं। आलू मैंने यहाँ पर छील लिए हैं और यहाँ पर ये मैंने कढ़ाई ले ली है। बर्तन उठाने का आलस कर गई थी, टोकरे में सबसे ऊपर कढ़ाई रखी हुई थी, मैं वही उठा के लेके आ गई हूँ। तो यहाँ पर हम स्टफिंग को तैयार करते हैं। करीब यहाँ पर ये 500 ग्राम के जितने आलू होंगे और मीडियम से साइज़ के ये आलू आप देख रहे हैं, ठीक है। सुबह की जल्दबाजी होती है, छिलका भी पूरी तरीके से नहीं उतरा है। कोई बात नहीं, कभी-कभी बिना छिले आलू भी तो खा लेते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। तो चलिए इस अब हम डाल लेते हैं थोड़े से मिर्च मसाले। इसमें मैं डालूंगी तीन चौथाई चम्मच के जितना नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बढ़िया सा चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा चम्मच के जितना जीरा पाउडर, आधा चम्मच के जितना पाव भाजी मसाला और यहाँ पर हम डाल लेते हैं हींग। मैं जब भी ज़्यादा ज़्यादा करके नहीं, अक्सर मैं पराठों की जो स्टफिंग बनाती हूँ ना, वो मैं बिना तड़का लगाए बनाती हूँ। ज़्यादा भारी भरकम नहीं करती हूँ पराठों को, क्योंकि ये अपने आप से फ्राई हो जाएंगे। तीन चौथाई चम्मच के जितना अमचूर पाउडर डाला है और थोड़ा सा धनिया फेंक के मार दिया है, ठीक है ना। <laughs> मैंने आज ना दिन में एक शॉर्ट वीडियो देखी थी तो वो ये बोल रहा था कि धनिया फेंक के मार देते हैं, तो मेरे मुँह पे वही आ गई। कभी भी मैं पराठों की कचौरी की जब भी स्टफिंग बनाती हूँ ना, तो मैसर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। इस तरीके से हाथ से ही इनको बचूरते हुए थोड़ा सा बारीक कर लेती हूँ। जब हम मैसर से इनको बहुत ज़्यादा मैश कर लेते हैं ना, तो जो हमारी स्टफिंग होती है बहुत ही लीसी लीसी सी बन जाती है, खाने में ना अच्छी नहीं लगती है। थोड़े से मोटे से चंक्स रहते हैं ना, तो वो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो चलिए स्टफिंग यहाँ पे तैयार हो चुकी है। इसके बाद मैं यहाँ पर गोले बना के रख लेती हूँ, नहीं तो क्या होता है ना, हाथ बार बार गंदे होते रहते हैं जब हम पराठे बनाएंगे। एक अलग ही तरीके का पराठा बनाऊंगी जो कि शादी से पहले मुझे बनाना आता था, वही पराठा आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सिंपली अपना गेहूं का आटा लेके आ गई हूँ, जितनी मुझे ज़रूरत है उतना आटा लेके आ गई हूँ। तो आटे का कोई मेजरमेंट नहीं है यहाँ पे। सिंपल सादा नमक डाल लेते हैं इसमें। वैसे मैं जब आटा गूँथ लेती हूँ ना, बाद में नमक डालती हूँ, बट कभी-कभी मैं डाल लेती हूँ स्टार्टिंग में सूखे आटे में ही, नहीं तो बाद में डालती हूँ, तब अच्छा आटा बन के तैयार हो जाता है।
अब तो गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं, नॉर्मल सादा पानी लेके आ गई हूँ नल से निकाल के और यहाँ पे पानी को डालते जाएँगे और एक बढ़िया सा आटा लगा के तैयार करेंगे। जब भी आप पूरी, कचौरी या फिर पराठे वगैरह बनाने की तैयारी कर रहे हो या बनाने की सोच रहे हो ना और आटा लगाने की सोच रहे हो, आटा आपको थिक नहीं लगाना चाहिए, आटा हमेशा सॉफ्ट लगाना चाहिए। तो कचौड़ी और पराठे वगैरह जो होते हैं ना, सॉफ्ट जब आटा होता है तो बहुत अच्छे बनते हैं, ऐसे ना सूखे सूखे नहीं बनते हैं। यहाँ पर ना घड़ी लगी हुई है, सामने दीवार पे लगाया हुआ है हमने घंटा, ठीक है। तो मेरी नज़र ना हर वक्त वहीं पे रहती है क्योंकि सुबह बच्चों के स्कूल का टाइम है, एक एक मिनट बहुत कीमती होती है। अभी बच्चे अंदर पूजा कर रहे हैं और मैं सोच रही हूँ पूजा करने से पहले इनका फटाफट से लंच वगैरह ना थोड़ा सा तैयार करके रख देती हूँ क्योंकि बाद में भी बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं। टिफ़िन पैक हो जाएगा टाइम से तो थोड़ा सा टाइम मिल जाता है ना बच्चों को देखने का। चलिए पराठे बनाना शुरू कर देते हैं। परात में सूखा आटा मैंने डाल लिया है। सबसे पहले हम दो छोटी छोटी सी लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। नॉर्मल जैसे हम चपाती बनाते हैं ना, उससे थोड़ी छोटे साइज़ की लोई को लोई को बनाएँगे। तो दोनों लोई एक ही साथ बना के रख लेते हैं। बहुत छोटे छोटे साइज़ की बनाई है, जैसे एक लेमन नहीं होता है नींबू, थोड़ा सा मोटे वाला, इतनी मोटी बनानी है, ज़्यादा मोटे मोटे नहीं बनाएँगे, नहीं तो पराठों में ना मज़ा नहीं आएगा। अब इन पे हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेते हैं और जो दोनों हमने ये लोइयाँ बनाई हैं इनको हम बेल के तैयार कर लेते हैं। इतना बड़ा बेल लेंगे जैसे नॉर्मल हम एक पूरी बनाते हैं, ज़्यादा बड़ा नहीं बेलेंगे, नॉर्मल पूरी के साइज़ का बेल के इनको तैयार कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर ये मैंने एक रोटी बेल ली, अब मैं यहाँ पर ये दूसरी रोटी बेल रही हूँ। तो कंफर्टेबल हो तो ऐसे बेल लें, नहीं तो सूखा आटा लगा के बेल सकते हैं, जैसे भी आपको सही लगे। उसके बाद यहाँ पर एक मो, मोटा सा गोला मैंने स्टफिंग का रख दिया है। चम्मच से इसको बहुत ही अच्छे तरीके से फैला दिया है। इस तरीके से पराठा बनाना बहुत इजी होता है। जिसको पराठे बनाने भी नहीं आते हैं ना, तो वो भी इन पराठों को बहुत ही आसानी से बना सकता है। मुझे भी नहीं आते थे ना जब पराठे बनाने, तो जब मैं इसी तरीके से पराठों को बनाती थी तो ये पराठे मेरे फेवरेट हैं और अब मेरे बच्चों के फेवरेट हो चुके हैं। जैसे हमने स्टफिंग को यहाँ पे फैला दिया था, दूसरी रोटी को इसके ऊपर से रख दिया था और फिर उंगलियों से इसको हमने दबा दिया है। दबाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो तवे के ऊपर जाते के साथ ही ये खुल जाएगा और अच्छे से सिकने में नहीं आएगा। थोड़ा सा इसके ऊपर हल्का हल्का सा सूखा आटा डाल देते हैं और बेलन से ज़रा इसको हम थोड़ा सा टाइट करके बेल लेते हैं। थोड़ा दबा के बेलेंगे, हल्के हाथों से नहीं बेलेंगे। थोड़ा सा आटा मुझसे सूखा ज़्यादा लग गया है, मैं इतना आटा लगाती नहीं हूँ अपने पराठे या रोटी बनाने में। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे कि पराठे का जोड़ है चारों तरफ से राउंड में घूमते हुए इस तरीके से इसको दबा देंगे तो जो इसकी कन्या है ना वो अच्छे से दब जाएगी, चिपक जाएगी। और बस जब ये अच्छे से बन के तैयार हो जाएगा ना उसके बाद ही खुलेगी, पहले नहीं खुलेगी। नहीं तो क्या होता है ना, तवे के ऊपर जैसे हम डालेंगे थोड़ा बहुत इसके ऊपर घी या तेल लगाएँगे तो एकदम से खुल जाएगी, बार बार खिसकेगा अपनी जगह से। तो पहले इसको हम सेट करके पूरी तैयारी के साथ इस पराठे को बना के तैयार कर लेंगे।
ये पराठे ऑल टाइम फेवरेट है मेरे घर में। बच्चे इस पराठे को थोड़ा कम स्टफिंग वाला बनवा के खाते हैं, आप चाहे तो उसमें भर भर के स्टफिंग भी बना सकते हैं। तवा जब भी मीडियम सा गर्म हो जाता है, हम यहाँ पर ये पराठा डाल देते हैं। तीस चालीस सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पर सिक जाने देते हैं, पलट देते हैं, ठीक है ना। एक दो बार इसको पहले पलट लीजिए घी या तेल लगाने से पहले। और बस जो भी आपके घर में हो, घी हो या फिर तेल वगैरह हो, रिफाइंड अवॉइड ही कीजिएगा। चाहे सरसों के तेल में बना लें आप पराठे अगर घी नहीं है, लेकिन रिफाइंड में मत बनाया करें, बहुत ज़्यादा नुकसान देते हैं, ठीक है ना। तो जैसे हमने इस पर घी लगा दिया है, मैं तो घी का इस्तेमाल करती हूँ अपने घर में, रिफाइंड का, ना कि सरसों के तेल का इस्तेमाल करती हूँ। तो जैसे हम इस पर लगाएंगे ना तो आपको ये फूला फूला नज़र आएगा। बहुत ही मस्त पराठा बनता है वास्तव में। गैस का फ्लेम मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे, तब हमें पराठों को सेकना है। और थोड़ा सा ना बड़ा बनता है साइज में ये, कितना भी छोटी करके लोई बना लो, साइज में ऑटोमेटिक ही बड़ा हो जाता है। क्योंकि पहले हम एक रोटी को बेलते हैं, फिर हम इसके ऊपर स्टफिंग रखते हैं, फिर से हम दूसरी रोटी रखते हैं, तो ऑटोमेटिक ही बड़ा हो ही जाता है ये। देखिए किस तरीके से इसकी ये लेयर खुल रही है। अब ये पराठे बनाने से मुझे एक फ़ायदा तो हो जाता है। अब मैं ये बच्चों के लंच में दूंगी ना, तो मैं यहाँ पे दो पराठे नहीं देने वाली अपने बच्चों को। अब ये जो एक पराठा है ना, ये दो के बराबर अकेला ही है, तो बस एक ही पराठा रखूँगी और बच्चों का ना इससे पेट भी भर जाता है। इसमें स्टफिंग भी बहुत ज़्यादा भर भर के नहीं होती है, हल्की हल्की सी होती है, बस जैसी मेरे बच्चों को चाहिए होती है। तो यहाँ पर मैं पराठे बना ही रही थी कि घर में पूजा भी ख़त्म हो चुकी है और साइड में मेरे हस्बैंड कर रहे हैं भोग के लिए दूध। तो दूध बहुत ज़्यादा गर्म था, मैंने बीच में ही रख दिया था और ठंडा कर रहे हैं। ठंडा करने के बाद भोग के लिए लेके जाएंगे। और वो है हमारी दीदी। <laughs> आजकल ये बहुत ही ज़्यादा, क्या बोलूँ मैं आपको यार, मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं अपना काम कर रही हूँ और वो अपना काम कर रहे हैं। यूट्यूब चलाने का मेरा ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, नहीं तो मैं अकेली इस काम को कवर नहीं करने वाली थी, नहीं कर पाती। मैं कितना भी करने वाली हूँ, बहुत काम हो जाता है। सुबह सुबह जब कैमरा लग जाता है ना तो मानो बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। बट मेरी फैमिली ना मेरा काम कवर करवा देती है, मेरे हस्बैंड हो या फिर मेरे बच्चे हो। ये पराठा मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए क्या मस्त पराठा बना है। इसमें खुशबू भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। और जैसे अगर हम इस पराठे को उतारेंगे ना, पूरा का पूरा पराठा कुछ इस तरीके से उतर जाएगा कि देखते ही खाने का बस मन ललचा जाता है। अभी मैं बच्चों के ना स्कूल के लंच के लिए बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर स्टफिंग का इस्तेमाल थोड़ा सा कम किया है। पर जब मैं अपने खाने के लिए बनाऊँगी ना, तो मैं यहाँ पर स्टफिंग को थोड़ा दबा के, यानी कि भर के लगाऊंगी इसके अंदर, और उसके बाद अपना पराठा बनाऊंगी। अब बार बार मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मेरा फेवरेट है और मेरा मन करता है बार बार इस तरीके से इसके ऊपर से दूसरे पराठे को उठाने का। मुझे बहुत अच्छा लगता है वास्तव में। शादी से पहले मुझे आलू के पराठे बनाने नहीं आते थे। शादी के बाद मुझे मेरे हस्बैंड ने पूरी कचौड़ी और ये क्या बोलते हैं, पराठे बनाना सिखाए, जो भरवा चीज़ें होती हैं, मुझे बिल्कुल भी नहीं आता था। अब शादी से पहले मम्मी कभी कभी जैसे जंगल में चली जाती थी ना काम छोड़ के हमारे लिए, मतलब नॉर्मली चली जाती थी कि थोड़ा सा काम है तुम कर लेना, ये ज़्यादा भी काम था कर ही लेते थे। जैसे रोटियाँ छोड़ के चली गई और आज आलू के पराठे खाने का मन है, तो बहुत सारे पराठे बनते थे। हम छः सदस्य थे घर में, तो काफ़ी सारे बनते थे। और ये बहुत महाभारत काम था क्योंकि मुझसे भरने नहीं आते थे, तो मैं ऐसे ही दो रोटियां बना के उसके बाद ही पराठे बनाती थी, तो बहुत अच्छे लगते थे मुझे खाने में। तो चलिए एक एक पराठा मैंने अपने बच्चों के लंच के लिए दे दिया है। आजकल मेरे हस्बैंड का ऑफिस का काम बहुत ज़्यादा आ रहा है और हम दरअसल वृंदावन जाने की तैयारी में भी हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, अपना काम निपटा रहे हैं, क्योंकि हम सोच रहे हैं वहाँ पे दर्शन करने के लिए जाएंगे, थोड़ा सा बेफिक्र हो जाए, नहीं तो लैपटॉप ना वहाँ पे भी लेके जाना पड़ता है और वहाँ भी बैठ के काम करना पड़ता है। तो जो ज़्यादा ज़रूरी काम होता है मेरे हस्बैंड बस वही निपटा रहे हैं। सोच रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा मेरा काम कवर हो जाएगा तो मैं आराम से अपने श्री जी के, ठाकुर जी के, बाबा जी के दर्शन कर लूँगा। तो चलिए यहाँ पर बच्चों का बैग पैक हो चुका है। रोज़ की रोज़ बच्चों के पापा डांट लगाते हैं कि जल्दी से स्कूल चलो, बच्चों को बोलते हैं कि देर हो रही है, लेकिन आज बच्चे ना अपना बैग वैग लेके तैयार हो चुके हैं। और काम के चक्कर में आज मेरे हस्बैंड ने सुबह का नाश्ता भी नहीं किया है। जब ये बच्चों को स्कूल छोड़ के आ जाएंगे ना, उसके बाद ही नाश्ता करेंगे। काम बहुत ज़्यादा हो रहा है और मेरा भी यूट्यूब का काम बहुत ज़्यादा हो रहा है। चेहरे पे बड़ी थकान थकान सी महसूस दे रही है, इसलिए सोचती हूँ कि मेरा लंच जो है ना बच्चों का मतलब पहले ही पैक हो जाए तो थोड़ा सा दस पाँच मिनट का टाइम बच्चों को दे देती हूँ। जैसे इनके बाल वगैरह सेट करने होते हैं, थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ बच्चे छोड़ देते हैं ना, तो वो भी ध्यान रखना पड़ता है।